CCA की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
आरक्षण पर तो हमला हो ही रहा है और क्या, सब प्राइवेट हो रहा है।
हम्म।
उसको सपा को मिलेगा वोट, बसपा को भी मिलेगा।
सर कोई नौकरी नहीं मिल रही है। एक महीने पाँच किलो राशन कोई खाएगा?
हम्म।
कोई नहीं खा पाएगा जो है।
चलिए ये बताइए फिर कहाँ वोट कर रहे हैं इस बार आप?
हम तो सर बसपा को देंगे।
बसपा पे देंगे।
कोई सुधार नहीं, जितना बहन जी के राज में सुधार महिलाओं के लिए था, सुरक्षित थी महिलाएं, रात दिन मतलब एक था, लेकिन अब उतना सुधार थोड़ी है, सुरक्षित थोड़ी है महिलाएं, तो कहाँ मिल पाएगा।
हम्म। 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 हम्म।
शिक्षित रहने से क्या है, इससे बढ़िया अशिक्षित रहें, वही गोबर पाथें, वही जो अशिक्षित हैं वो भी जो है वही काम कर रहे हैं, हम लोग शिक्षित हो गए भी वही काम कर रहे हैं दोनों लोग।
और पढ़ाई लिखाई का तो ये हाल है, चरम सीमा पर है, गरीब आदमी पढ़ा नहीं पाएगा। और इस सरकार में ज़िले का नाम बदला जा रहा है, पैसा खर्च किया जा रहा है और मंदिर पर खर्चा किया जा रहा है।
जानते हैं ना मायावती हथिया छोड़ब ना।
अच्छा, बहन जी कभी नहीं छोड़ेंगे।
हाँ।
CCA में आपका स्वागत है। हम अभी अंबेडकर नगर लोकसभा सीट पर है। इस सीट का एक बड़ा मज़ेदार इतिहास रहा है। ये सीट एक समय से एक, एक काफ़ी वक्त तक बहुजन समाज पार्टी बसपा का एक गढ़ मानी जाती थी ये सीट। बहन जी मायावती जी भी यहाँ से अपना चुनाव जीती हैं और उसी के साथ साथ इस सीट में लगभग चार से साढ़े चार लाख दलित वोटर हैं। अ, इस बार चुनाव में भी अगर आप देखेंगे जो तीनों ही प्रत्याशी हैं, मतलब भाजपा, सपा और बसपा, तो भाजपा और सपा के भी जो उम्मीदवार हैं उनका भी एक इतिहास बसपा में ही रहा है। अ, भाजपा के जो फ़िलहाल जो उम्मीदवार हैं वो रितेश पांडे जी जो हैं, जो पहले बसपा से ही, इसी बार बसपा से ही 2019 में बसपा से जीते थे चुनाव और अब इस बार भाजपा में स्विच मार गए हैं, वहाँ से टिकट मिला है उनको, भाजपा से लड़ रहे हैं। अम, सपा से लालजी वर्मा जी हैं, वर्मा समाज या कुर्मी समाज के भी यहाँ काफ़ी वोटर हैं, उनसे भी आज दिन में बात हुई थी। और उसी के साथ साथ और बसपा से यहाँ कमर हयात अंसारी साहब हैं। यहाँ जानने की कोशिश करते हैं, जैसे मैंने कहा कि तीनों ही नेता बसपा का ही एक इतिहास रखते हैं। इस तरह का गढ़ हुआ करता था यह बहुजन समाज पार्टी का किसी वक्त पे। अभी हम कुटिहवा गांव के जगदीशपुरा मजरा में हैं। मुख्य रूप से यहाँ अ, दलित समाज के लोग हैं, जाटव समाज के लोग हैं। आइए पता करते हैं क्या रुझान है इस चुनाव में, क्या फिर से बसपा की तरफ जाने की सोच रहे हैं या इस बार कुछ बदला हुआ रुझान है, क्या मुद्दे भी हैं। जैसे हर बार CCA सिर्फ वोट नहीं बट समझने की कोशिश करता है कि जनता के मुद्दे दरअसल हैं क्या। आइए अ, बाबूजी आपसे शुरू करते हैं।
जी जय भीम जी।
जय भीम भैया।
क्या नाम हुआ बाबूजी अपना?
राम नयन नाम हमारा, राम नयन।
हाँ जी। तो रामनयन साहब ये मुझे बताइए <clears throat> क्या करते हैं यहाँ आप?
हम तो रिटायर अध्यापक हैं।
आप रिटायर्ड अध्यापक हैं, मतलब सरकारी में होते थे। तो ये बताइए फिर आप रिटायर्ड अध्यापक हैं, पिछले दस सालों में इस तरह से सरकारी नौकरियाँ यहाँ आसपास आप देख रहे हैं इस सरकार में लोगों को मिलती हुई?
नहीं, बहुत कम मिली है।
हम्म।
हाँ, कहाँ नौकरी किसी को नहीं मिली यहाँ, नहीं कुछ नहीं।
वैकेंसीज नहीं खुल रही हैं।
हाँ।
दलित समाज से मिल रही हैं या इस बार कुछ कम हो, मतलब वो आरक्षण पर आपको लग रहा है हमला हो रहा है या वो कुछ फ़ायदा मिल रहा है?
नहीं क्या आरक्षण पर तो हमला हो ही रहा है, और क्या, सब प्राइवेट हो रहा है तो आरक्षण ख़त्म हो जाएगा प्राइवेट में।
हम्म। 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 तो ये बताइए आपने पिछली बार या 2014 में या 2019 में किधर वोट किया था?
दो हज़ार चौदह में हमने बसपा को ही वोट दिया था।
और 19 में भी?
हाँ, उन्नीस में भी।
और इस बार कहाँ जा रहे हैं?
इस बार भी बसपा को देंगे वोट।
इस बार भी बसपा पे जा रहे हैं। चलिए ये बताइए आप, क्योंकि <clears throat> जो यहाँ पर जैसे मैं उस वक्त शुरुआत में भी कहा था कि ये बहन जी का गढ़ रहा है, और आपने तो बिल्कुल शुरुआती दिन देखे होंगे जब बहन जी, हम तो पश्चिमी uttarpradesh में हमारा चैनल है, वहाँ पर भी हम कहानियाँ सुनते हैं कि कैसे बहन जी साइकिल से जाती थी गांव-गांव अपना संगठन तब बसपा का खड़ा करने के लिए। उसके बाद से लेकर अब तक ये जो बसपा में काफ़ी हद तक चुनावी रूप से गिरावट आई है, पिछले विधानसभा में सिर्फ एक ही सीट आई, उसका क्या कारण आप समझते हैं? क्योंकि एक बहुत महत्वपूर्ण पार्टी रही थी यूपी के संदर्भ में।
असल में इसमें जो है समाज में समाज में थोड़ा फूट थी, इसी वजह से मामला गड़बड़ा गया।
हम्म। फूट मतलब कुछ लोग दूसरी पार्टियों में चले गए।
हाँ हाँ, दूसरी पार्टी में चले गए।
हम्म। आपको लग रहा है अब लोग वापस एक तरफा आ जाएंगे इस बार?
नहीं, एक तरफा तो नहीं आएंगे।
हम्म।
सपा को भी मिलेगा, बस उसको सपा को मिलेगा वोट, बसपा को भी मिलेगा।
भाजपा को नहीं मिलेगा, कम मिलेगा।
भाजपा को कम मिलेगा। हाँ, कम मिलेगा।
भाजपा से नाराजगी हम बाकी लोगों से भी पूछेंगे, लेकिन इस बार हम लोग पूरा पश्चिम यूपी से
समस्या इस बात की है कि पहले जो था, अब किसान लोग हैं हम सब, थो, थोड़ी मोड़ी खेती बाड़ी है, तो ये जानवर जो है बड़ा नुकसान कर रहे हैं हम लोगों को।
आवारा पशु जो घूम,
आवारा पशु बहुत नुकसान कर रहे हैं, या नील गाय हैं, सांड है, ये सब गाय हैं, बहुत नुकसान कर रहे हैं किसानों की। खेती बाड़ी में साग सब्जी नहीं हो पा रहा, नहीं तो पहले खेतों में साग सब्जी होता था, सब लोग खाते पीते थे, अब कुछ नहीं हो रहा है जानवरों के मारे।
लेकिन एक चीज़, चलिए आगे भी हम बात करते हैं, लेकिन ये बताइए कि इतना जो हम देख रहे हैं पश्चिम यूपी से लेकर यहाँ तक आए हैं, इस बार दलित समाज से, और सिर्फ जाटव समाज ही नहीं बट जाटव भी, वाल्मीकि भी, पासी भी, हर जगह भाजपा से बहुत नाराज़गी लग रही है, क्या कारण है इसका?
कारण यही है कि एक तो कह रहे हैं पंद्रह लाख रुपया सबके खाता में आई है, ई ना आए आए, ओकरे बाद नौकरी दे कह रहे हैं नौकरी ना दें।
हम्म, हम्म, हम्म हम्म।
यही सब कारण है और कौन कारण बताए।
कारण है, ठीक।
हाँ।
जी जी।
आश्वासन ज़्यादा है काम कुछ नहीं है।
काम कम हम्म आइए और लोगों से बात करते हैं। जी नमस्कार साहब,
नमस्कार नमस्कार।
क्या नाम हुआ आपका?
हमारा नाम दिनेश कुमार है।
ठीक है। हाँ दिनेश जी, क्या कर रहे हैं आप?
हम तो मजदूरी करते हैं।
मजदूरी करते हैं।
हाँ खेत नहीं गांव में।
हाँ, गांव में ही या बाहर जाके? खेती की।
जी।
कैसे रहे हैं भाजपा सरकार में दस साल, कैसे रहे हैं खेती के लिए?
सर बेकार थे भाजपा के।
हम्म क्यों आपको बेकार लग रहा है?
सर कोई नौकरी नहीं मिल रही है।
हम्म हम्म
हाँ और पशु जो है खेती चल ले रहे हैं।
हम्म
हाँ
और ये कुछ ये जो कह रहे हैं पाँच किलो गल्ला दे रहे हैं, ये वो।
जो वो सर जो है पाँच किलो गल्ला तो दे रहे हैं, एक महीना चलेगा।
हम्म हम्म दिक्कत बहुत है उससे।
दिक्कत तो है ही है।
महंगाई के भी प्रॉब्लम हो रही है।
महंगाई की तो प्रॉब्लम है ही है।
हम्म
एक महीने पाँच किलो राशन कोई खाएगा?
हम्म
कोई नहीं खा पाएगा जो है दस दिन नहीं चलेगा पाँच किलो राशन।
चलिए ये बताइए फिर कहाँ वोट कर रहे हैं इस बार आप?
हम तो सर बसपा को देंगे।
बसपा पे देंगे।
जी।
लग रहा है इस बार बसपा जीत सकती है।
जीत सकती है अगर दलित जो है वोट देंगे सभी।
हम्म हम्म <clears throat> जी बाबूजी जय भीम।
जय हिंद।
क्या नाम हुआ बाबूजी?
हमारा नाम चौथी चौथी।
हाँ जी, चौथी। बाबूजी क्या करते हैं?
भैया यह खेती बाड़ी और और का बताई है कमाई खाई थे बस।
हम्म तो ये खेती बाड़ी में कितना नुकसान हो रहा है आवारा पशु से, आपको भी दिक्कत हो रही है?
भैया हो देखा वही बोए है एक बेसा उर्दी कुल गाय खा ली।
हाँ हाँ। अच्छा,
अब का करी अब सिंचाई और पताई और बिया कुल डाँड़ पड़ा। तो कहाँ से कैसे पैदा करब कहाँ से खाब।
कहाँ वोट कर रहे हैं इस बार?
भैया बसपा के दिया।
बसपा पे ही कीजिएगा।
हाँ।
चलिए आगे भी बात करते हैं, कुछ नौजवान भी हैं।
भैया सब दिन दिए है वो नहीं क्या और देबो है।
हाँ ठीक ठीक। हाँ महिलाएं भी हैं, आइए। हाँ जी जी जी। नमस्ते बहन जी, जय भीम जी।
नमस्ते, जय भीम।
क्या नाम हुआ हमारा?
मेरा नाम माधुरी है।
माधुरी जी, आप इसी गांव से हैं?
जी जी।
अच्छा, क्या करते हैं?
ये घर पे जैसे ग्रेजुएशन है, एम ए बी एड है, लेकिन जो है घर ही पे रहते हैं।
हम्म घर पे रहते हैं। अच्छा अच्छा।
हाँ, खेती किसानी करते हैं।
तो ये बताइए, आप गृहिणी भी हैं और खेती किसानी भी करती हैं, कितना इस बार बजट कितना हिला है? महंगाई की वजह से बजट हिला है या ठीक रही हैं चीज़ें दस सालों में?
महंगाई तो बहुत ज़्यादा है।
हम्म।
इस जो है भाजपा के राज में महंगाई बहुत ज़्यादा है।
हम्म। सिलेंडर विलेंडर मिला था आपको?
नहीं, हमको नहीं मिला था, हमारे दीदी लोगों को मिला है।
हाँ। अच्छा, लेकिन
जैसे होली और किसमें, होली और जो दीपावली में फ्री रहता है, नहीं तो पैसे दे के भराया जाता है।
तो ये बताइए फिर <clears throat> ये जो सरकार है अभी, जो yogi सरकार है आपके राज्य में, वो ये लोग कहते हैं कि भाई हमने महिलाओं की सुरक्षा के लिए बहुत सुधार लाए हैं, कानून व्यवस्था में बहुत सुधार है, ऐसा आपको महसूस होता है?
कोई सुधार नहीं, जितना बहन जी के राज में सुधार महिलाओं के लिए था, सुरक्षित थी महिलाएं, रात दिन मतलब एक था, लेकिन अब उतना सुधार थोड़ी है, सुरक्षित थोड़ी है महिलाएं बाहर निकलने में।
हम्म। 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 बहन जी आप काफ़ी पढ़ी लिखी भी हैं, बीए बीएड भी किया है। आ, क्या आपने भी अप्लाई किया था कभी सरकारी नौकरी के लिए, टीचिंग के लिए?
जी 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 जी।
बीएड किया है मैं इसलिए पूछ रहा हूँ। हाँ जी, तो वैकेंसीज निकल रही हैं?
कहाँ वही बहत्तर क्या कहते हैं, बासठ की बहत्तर वाला वही न, निकला था, उसमें नहीं हुआ।
हाँ। नहीं हुआ आपको। हम्म। ये आप उसकी जो उसकी बात कर रहे हैं जो टीचिंग की वैकेंसी निकली थी।
जी जी जी, टीचिंग के और तो कोई नहीं निकला कि और जैसे टीचिंग ना टेट और सुपर टेट लगा दिए, टेट कोई महिला जैसे आ, पास कर ले जाते हैं, लेकिन सुपर टेट उस पे पे, पे टेट लगा दिए हैं, एक एक बाउंडेशन लगाते चले जा रहे हैं।
हाँ। हम्म। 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 हम्म।
तो हम लोग गृहिणी हैं, थोड़ा घर का भी मतलब देखते हैं, फिर पढ़ाई लिखाई तो उसमें कहाँ हो पाता, लेकिन और तो वैकेंसियाँ निकलनी चाहिए, उसमें जो हम लोगों को एडजस्ट होना चाहिए।
हम्म। हम्म। तो बहुत दिक्कत कर दी है जो नए नए जो एग्ज़ाम लगा रहे हैं सब।
और क्या, अब हम लोगों का एज भी तो इंड हो रहा है, तो कहाँ मिल पाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
शिक्षित रहने से क्या है, इससे बढ़िया अशिक्षित रहें, वही गोबर पाथें, वही जो अशिक्षित हैं वो भी जो है वही काम कर रहे हैं, हम लोग शिक्षित हो के भी वही काम कर रहे हैं, दोनों लोग।
हम्म। तो ये modi जी का बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ नारा सच्चा नहीं लगा आपको?
क्या सच्चा लगा।
हम्म।
आ, क्या कहते हैं उधर हापुड़, क्या कहते हैं कानपुर और कहाँ कहाँ सब जो है बच्चों को बलात्कार किया जाता, कहाँ बेची बेटी बचा बचाओ बेटी, हाँ हाथरस वाला, और क्या,
हम्म। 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 हाथरस, हाथरस की अब बात कर रहे हैं शायद, दलित महिला के साथ ही बहुत दर्दनाक घटना थी वो जो हाथरस।
और तब क्या, तो कहाँ बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ हुआ।
हम्म। हम्म। हम्म।
पढ़ाने के लिए माँ बाप भेज देते हैं, लेकिन बीच में कांड हो जाता है।
हम्म।
क्या सबकी लड़कियाँ खराब नहीं रहती हैं?
हम्म। नहीं, खराब तो वो मर्द ही होता है जो इस तरह की हरकत करते हैं, उसका इल्ज़ाम हम लड़कियों पर क्यों लगाएं।
खत्म कहाँ ही हो जाएगा। और क्या।
तो ये बताओ कि <clears throat> ये तो बहुत एक, अब खैर चुनाव आने वाला है, दस साल तो इस सरकार के देख लिए हैं दीदी, कहाँ बहन जी अब सोच रहे हो इस बार?
जी जी जी। हम अपने देंगे, हमारे समाज की हैं बहन मायावती।
चलिए एक चीज़ बताइए बहन मायावती जी, क्योंकि एक समय पर बड़ा लोगों के बीच में।
और क्या, कितने जो है मेडिकल कॉलेज और कितने जो है पॉलिटेक्निक और जो है महामाया हमारे यहाँ के सभी लोग जाते हैं, परेशान होते हैं।
हम्म,
जिला जिला के बाद अगर नहीं बनवाए होते हैं कहाँ जाते, तो टांडा भेजते हैं।
हम्म, हम्म। तो उनके समय पर आप कह रहे हो, हाँ, आप कह रहे हो कि काफ़ी सुधार उनके समय पर आया था प्रशासनिक।
तो ये सब सुविधा तो हुआ। और क्या, सुधार तो हुआ ही था।
चलिए ये बताइए कि अच्छा एक और चीज़ बताइए कि लड़कियों के लिए जो फेलोशिप स्कॉलरशिप वगैरह आ रही थी सरकार से आगे की पढ़ाई के लिए, और एससी लड़की महिलाओं के लिए भी, एससी स्टूडेंट्स के लिए भी, वो तो काट, उसमें भी काफ़ी मतलब बदलाव आया है उसमें कई अब
बदलाव आया लेकिन तो हमें तो पता नहीं है कितना बदलाव आया है, लेकिन हमारे यहाँ तो बच्चियाँ कोई नहीं पाई हैं स्कॉलरशिप मतलब पढ़ने के लिए।
नहीं नहीं, और एससी स्टूडेंट्स को जो मिलता था वो मिल रहा है?
हाँ हाँ, एससी स्टूडेंट और क्या, ग्रेजुएट हैं हमारे, दो तीन नंद हैं हमारी पढ़ती हैं, हमारी बेटी बेटियाँ हैं देवरान की, वो भी स्कॉलरशिप कहाँ पाती हैं।
नहीं मिल रहा है ना? हम्म, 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 नहीं, क्योंकि उस पूरे ही कानून में अचानक बहुत बदलाव हो गया था जिससे मिलना भी मुश्किल हो गया था फिर। चलिए ये बताइए फिर आप कह रहे हैं बहन जी के साथ जाएंगे, क्योंकि बहन जी ने कहीं ना कहीं बहुत महत्वपूर्ण रोल।
देखिए भैया, जैसे हम चाहे जहाँ रहें, जैसे यादव लोग हैं, अगर वो भाजपा को दे देंगे वोट तभी भाजपा ये नहीं कहेगा कि जो है हम लोग जो है या यादव लोग हमको दिए हैं।
हाँ। हम्म।
वैसे हम लोग हैं, अगर हम चाहे जिसको देंगे तो ये नहीं कंफर्म रहेगा उन लोगों की कि ये लोग भी दिए हैं, इसलिए हम लोग जहाँ हैं वहीं पर रहेंगे, उन्हीं को लेकर।
ओके, आप कह रहे हैं कि जहां पर भी जाएंगे लोग यही कहेंगे कि बसपा को ही दिया है, हाथी पर ही दिया।
हाँ, और क्या, कोई समझेगा थोड़ी।
ठीक ठीक, चलिए thank you, बहुत अच्छा लगा बात करके, धन्यवाद। और लोगों से बात करते हैं। जी नमस्कार साहब, क्या नाम हुआ आपका?
नमस्कार। अरविंद कुमार।
अरविंद, सॉरी जी, क्या नाम हुआ आपका?
अरविंद कुमार।
अरविंद जी क्या करते हैं आप?
हम सहायक अध्यापक हैं गवर्नमेंट में कॉलेज में।
अच्छा, आप सहायक अध्यापक हैं अभी।
जी।
तो <clears throat> आपकी ये नौकरी कब लगी थी?
दो हज़ार दस में।
2010 में।
जी।
पिछले 10 सालों में सरकारी नौकरियां यहाँ गांव में लग रही हैं?
वैकेंसी बहुत कम आई है और शिक्षा विभाग में जो भी आई है उसमें तमाम बीच में धांधली भी हुई थी।
हम्म।
तमाम बार बार कोर्ट जाना पड़ा तब जाके वो जाके सफलता मिली उसमें। लेकिन शिक्षा विभाग के अलावा और कोई नौकरी विशेष नहीं आई वैकेंसी।
नहीं कोई भी। तो बताइए 10 साल आप क्योंकि एक शिक्षा विभाग में भी हैं, क्या आपको कुछ लगता है शिक्षा विभाग में स्कूलों में कोई सुधार आया है?
बहुत ज़्यादा सुधार नहीं आया है। पहले के अपेक्षा अभी इतना बाउंडेशन लगा दिए हैं कि अध्यापक उसी में परेशान रहता है, बार बार रिपोर्ट मांगते रहते हैं।
हम्म। हम्म।
सुबह आठ आठ मतलब जो कैमरे से सेल्फी खींच के भेजना पड़ता है तो अध्यापक उसी में परेशान रहता है, दिन भर रिपोर्टें तैयार करता रहता है। पढ़ाएगा क्या, पढ़ा नहीं पाता।
हम्म। तो ये बताइए आप इस बार क्या लग रहा है, चुनाव को आने वाला है, आप क्या सोच रहे हैं?
हम नौकरी से हैं, इसलिए हम हाँ हम बोल नहीं सकते।
बोल नहीं सकते हैं, हाँ।
बोलने के लिए हमारा मुद्दा यही रहा है कि जो हमें ओ पी एस देगा, पुरानी पेंशन जो बहाल करेगा, हम उसी को वोट करेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म, क्योंकि नई पेंशन स्कीम पर आप लोग आ गए हैं ना अब, हाँ, इसलिए तो दिक्कत है, ओपीएस चाहिए।
हाँ हाँ बस बस न्यू पेंशन में आ गए हैं, इसलिए हम दिल्ली में गए, धरना प्रदर्शन किए, लखनऊ में किए, लेकिन हमारी कोई सुनवाई गवर्नमेंट ने नहीं किया। इसलिए अब की बार यही है कि जो
हम्म। ओपीएस का वायदा कौन सी पार्टी कर रही है ये हमारे दर्शक जानते हैं, लेकिन ये क्योंकि सरकारी नौकरी में है, इन पर हम दबाव नहीं डाल सकते हैं। आइए आपसे भी बात करते हैं। हाँ हाँ, क्या हो गया?
<laughs> ठीक नमस्कार।
नमस्कार। अरे नौजवान तुम भी आओ यार। हाँ हाँ जी, क्या नाम हुआ जी?
नमस्कार। मेरा नाम हरिराम है और मुस्लिम जगदीशपुर का ये मजरा कुटिया गांव है।
हरिराम जी क्या करते हैं?
मैं बस ऐसे खेती बाड़ी में हूँ।
बस ऐसे खेती बाड़ी नहीं होती, बहुत मेहनत का काम होता है जितना मैं जानता हूँ खेती बाड़ी।
हाँ, खेती बाड़ी कर रहा हूँ।
हाँ, तो ये बताइए <clears throat> कैसे रहे हैं दस साल?
दस साल अब ऐसे तैसे में गुजर रहा है।
हम्म।
महंगाई इतने चरम सीमा पर है कि लोग जी नहीं पाते। और आवारा पशु परेशान करते हैं।
आवारा पशु परेशान कर रहे हैं?
आवारा पशु ये सरकार जो है ये खुद करवा रही है आवारा पशुओं का छुट्टापन जो है।
हम्म हम्म।
क्योंकि पहले था ये जानवर खेती में बैल से खेती होती थी तो खेती अब उनका बाहर का जाना या जो भी हो हमको खरीदना पड़ता था, हम जो खरीद के जोतते थे उसको रोक लग गई है।
मतलब वो कटान पर जो रोक लग गई उसकी वजह से बहुत दिक्कत हो रही है। हाँ।
और इसका भी एक कारण है, इनके चमड़े से जूता है या बहुत सारे सामान बनते थे वो भी बंद हो गया है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
ये हमारा भी नुकसान हो रहा है और सरकार भी का भी नुकसान हो रहा है।
नुकसान हो रहा है। हम्म।
जो छोटा पशु हैं हम ही आप छोड़ रहे हैं, लेकिन उसका यही मेन कारण है। और जो इनका ये पशुओं का घर बनाए हैं, वहाँ जब पशु मर जाते हैं उनको गाड़ देते हैं, है ना, गौशाला में वो गाड़ देते हैं तो उनका ना चमड़ा काम में आ रहा ना हड्डी काम में आ रही है।
हम्म। गौशाला वगैरह में जब चला। हम्म। हम्म। हम्म।
इसका और कारण है।
मतलब तो बहुत लोगों का नुकसान हुआ है, किसानों का भी हुआ है, बाकियों का भी हुआ है।
जी जी। और महंगाई महंगाई चरम सीमा पर है, महंगाई चरम सीमा पर।
हाँ हाँ। हम्म।
और नौकरी जितनी वैक्सीन मतलब निकला।
आपने नाम क्या बताया?
हरिराम।
हरिराम जी ने एक बहुत महत्वपूर्ण बात करी है। बहुत सारे लोग ये समझते नहीं हैं कि ये जो पशुओं की जो बात है, खासकर कि ग्रामीण जो अर्थव्यवस्था है, उसमें जो इस तरह की जो आपकी <clears throat> ये कैटल या गाय भैंस जो पालते थे, वो सिर्फ दूध ही नहीं था, लेकिन एक और बहुत साधन भी होता था, एक एक यहाँ इनकम आमदन का एक स्रोत भी होता था यहाँ आम किसान के लिए। और ये जो पूरे जिस तरह की उन्होंने बंदिशें लगा दी हैं कटान पे, तो एक बहुत बड़ा स्रोत आमदन का भी किसानों के हाथ से ख़त्म हुआ है। सिर्फ ये नहीं है कि ग्रामवासियों के हाथ से गया है, सिर्फ ये नहीं है कि आवारा पशु उसकी वजह से अब जो नुकसान कर रहे हैं खेतों में वो तो कर ही रहे हैं, लेकिन उसके साथ साथ एक और आमदन का स्रोत भी छीन लिया गया है कहीं ना कहीं किसानों से।
जी जी।
जी बताएं।
हमारा यही यही मतलब सोच है।
हम्म, हम्म,
और जितनी नौकरी के लिए रिक्त स्थानें थीं, सब पर रोक लगी है।
हम्म हम्म
दस साल में किसी को नौकरी नहीं मिली है, जो पढ़े लिखे लोग हैं।
हम्म हम्म हम्म
और जितने पेपर हुए हैं सब लीक हुए हैं इस राज्य में।
हम्म नहीं, पेपर लीक के तो बहुत दिक्कत है, हर जगह लोग इस पर बात कर रहे हैं।
जी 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 जी। और नौजवान लोग इसी में परेशान हैं।
हम्म
और पढ़ाई लिखाई का तो ये हाल है, चरम सीमा पर है।
हम्म
गरीब आदमी पढ़ा नहीं पाएगा। जिनके पास धन है, पैसा पहले से है, वही अपने ब, अपने बच्चे को पढ़ा पा रहे हैं।
वो प्राइवेट में भेज रहे हैं। हम्म
उन्हीं के बच्चे आगे जाएंगे जो आगे हैं, और जो गरीब लोग हैं वो पढ़ा नहीं पाएंगे।
हम्म तो अमीर और अमीर हो रहा है, गरीब और गरीब हो रहा है।
गरीब और गरीब हो रहा है, गर्त में जा रहा है।
हम्म तो ये
इसलिए <clears throat> इस सरकार में तो कोई सुविधा जनता को नहीं मिल पाई है।
नहीं मिल तो ये बताइए फिर वोट कहाँ देने की सोच रहे हैं आप?
अब वोट तो कहें या ना कहें, लेकिन हम हाथी पर वोट करेंगे।
खुल के बोलिए। हाँ हाँ, आप हाथी पर ही जाइए।
जी जी जी।
ठीक।
और इस सरकार में <clears throat> ज़िले का नाम बदला जा रहा है, पैसा खर्च किया जा रहा है और मंदिर पर खर्चा किया जा रहा है। मंदिर से क्या फ़ायदा होगा हम लोगों का?
अच्छा एक चीज़ बताओ।
हम लोग हम लोगों का क्या फ़ायदा होगा?
हम्म बोलिए बोलिए आप मंदिर। हम्म हम्म
जनता वहाँ जाएगी, खुद खर्च करके आएगी, उनको तो वहाँ चढ़ाएंगे, रोज़गार रो नहीं मिल रहा है।
हम्म मतलब रोजगार नहीं मिल रहा उससे। हाँ, आस्था तो सबकी अपनी है, वो हम्म, अलग बात है।
जी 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 जी।
पर चलिए <clears throat> ये बताओ, एक जो बार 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 आ रही है, जो इल्ज़ाम विपक्ष वाले भी लगा रहे हैं भाजपा पर, साथ में <clears throat> चार भाजपा के कम से कम उम्मीदवार जो हैं उन्होंने ये कह दिया है कि हमको 400 पार 400 पार का जो नारा है वो 400 पार इसलिए चाहिए क्योंकि हम संविधान बदल दें।
जी। जी। जी।
आ, विपक्ष का ये नारा <clears throat> इल्ज़ाम है उन पर कि ये संविधान बदलना चाह रहे हैं, उनके उम्मीदवारों ने भी कह दिया।
जी जी।
modi जी बाद में कह रहे नहीं नहीं मेरी गारंटी है नहीं बदलेगा संविधान। आपको क्या लगता है, क्या संविधान बदलने वाला है?
अब भाई अब हम कह दें, कोई बात कह दें और फिर बाद में मुकर जाएं तो क्या गारंटी है?
हम्म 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 हम्म। तो आप कह रहे हो मंशा कुछ और ही है।
क्या हाँ, क्या गारंटी है कि वो नहीं बदलेंगे या नहीं करेंगे?
हम्म हम्म ठीक। नौजवान आइए, क्या नाम हुआ आपका? अभी नौजवानों की बात कर रहे थे।
अर्जुन कुमार।
अर्जुन कुमार, बुलंद आवाज में बोलो, नौजवान हो।
जी। अर्जुन कुमार।
हाँ, तो अर्जुन कुमार क्या करते हैं आप?
सर बीए करके ईंटा तोड़ते हैं, नहीं मकान बनाते हैं।
बीए किए हैं आप, लेकिन अब ईंटा तोड़ रहे हैं और मकान बना रहे हैं।
जी। जी जी।
क्यों नौकरी नहीं मिल रही?
नहीं मिल रही है।
वैकेंसी खुली है कोई?
कोई नहीं खुली, जब से सरकार तब से कोई वैकेंसी नहीं खुली। एक बार जब सपा सरकार थी तो वैकेंसी आई थी, मैंने फार्म भरा था, कॉल लेटर आया था, उसी समय से उसके बाद दस साल से कोई नहीं वैकेंसी आई।
हम्म। अच्छा, मतलब सरकार गिर गई थी, फिर उसके कॉल लेटर के बाद कोई आगे कुछ हुआ नहीं?
कुछ कुछ नहीं हुआ।
तो क्या हुआ, कॉल लेटर कहाँ है?
कॉल लेटर सर जब उसका कोई काम नहीं, हेरा गया, खो गया, उससे क्या फ़ायदा मिलेगा? कुछ नहीं मिलेगा।
हम्म, तो मतलब ले देकर सरकार ने पढ़ाई करवा के वापस मजदूरी करने ही भेज दिया।
भेज दिया, हाँ।
और मजदूरी में कोई आमदन, मतलब मजदूरी बढ़ी है महंगाई के हिसाब से या नहीं?
नहीं बढ़ी है।
तो अरुण ये बताओ, <clears throat> अरुण ना, अर्जुन, अर्जुन ये बताओ, अब आप नौजवान हैं, मैं आपसे ये सवाल ज़रूर पूछूंगा।
अर्जुन जी,
आप वोट, पहले तो ये बताओ आप कहाँ सोच रहे हो इस बार वोट कहाँ डालने की सोच रहे हो?
अब की बार मैं हाथी पर ही वोट दूंगा।
आप हाथी पर दे रहे हैं।
जी।
अब की बार मतलब पिछली बार कहाँ गए थे?
हाथी पर गए थे।
अच्छा, हाथी पर गए थे।
हाँ।
अर्जुन मुझे ये बताओ, आप नौजवान हो इसलिए मैं आपसे ये सवाल पूछ रहा हूँ। बहन जी जिस तरीके से एक समय पर इतना बाहर आती थी, लोगों के बीच में रहती थी, उनके भाषण भी बड़े ज़ोरदार होते थे, वो बहन जी थोड़ी पिछले सालों में थोड़ी गायब सी नज़र आ रही हैं, मतलब कम दिखती हैं, जनता के बीच में भी कम आती है, स्टेटमेंट भी कम आता है, बहन जी चुनाव प्रचार में भी कम आती हैं।
जी जी। जी।
अ, क्या आप उम्मीद कर रहे हैं कि बहन जी फिर से उस नए तरीके से, मतलब पुराने तरीके से फिर बाहर आए, या अ, क्योंकि आनंद कुमार जो उनके अ, आनंद, आकाश आनंद जो उनके भांजे भी थे, जो भतीजे थे, उनको उनको भी पार्टी की जिम्मेदारी सौंपी गई थी, लेकिन उन्होंने कुछ इस तरह के तगड़े भाषण दिए तो उनको भी दर दरकिनार कर दिया बहन जी ने इस चुनाव में, दबा दिया मतलब, है ना।
जी जी जी।
तो क्या आप आप एज ए नौजवान आप क्या उम्मीद कर रहे हो इस पार्टी के लिए, कि या फिर से उभरेगी या?
सर उभरे या ना उभरे, लेकिन हम लोग हाथी पर ही देंगे।
हम्म हाथी मेरे साथी।
जी।
अच्छा, ये नया जो नौजवान एक दलित नेता आए हैं चंद्रशेखर आज़ाद, उनके बारे में जानते हैं?
जानते हैं।
हमारे पश्चिम यूपी से हैं।
जी।
हाँ, उनके बारे में क्या कहना है?
सर अगर वो आज़ाद और यानी हाथी की ओर से होंगे तो वोट उन्हीं को ही देंगे, अन्यथा उनको भी नहीं देंगे हम।
हम्म अच्छा, तो अगर वो अपनी अलग पार्टी बना के यहाँ फैलने लग जाएं तो आप नहीं देंगे उनको वोट?
जी। नहीं देंगे, हम हाथी पर ही देंगे।
आप हाथी पर ही रहे।
जी।
नमस्ते बहन, क्या नाम हुआ जी?
ममता देवी।
हम्म ममता जी, ये मैं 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 पकड़ूंगा। हाँ। क्या आप यहाँ पर इसी गांव में हैं?
हाँ, मुस्लिम जगदीशपुर कुटिया।
हम्म, क्या करते हैं आप?
का करित है, पढ़े लिखे ही है गोबर और लड़का बच्चा हम जियावत है। पति हमार खत्म हो गए।
अच्छा,
हाँ, तीन ठी लड़का लेके परी है, कोनो सुनवाई कौनो ओर से होत ना।
तो पेंशन वगैरह मिल रही है कुछ आपको मदद मिल रहा है उस तरह की विधवा पेंशन?
मिला था जवन मिलत बा।
हम्म नहीं मिल रहा या मिल रहा है?
हाँ, मिले काहे ना मिलत बा, लेकिन अब वह उतना मिलत उतने में खर्चा कहाँ चले लड़का बच्चा।
हम्म
अब जब कमर नहीं है तो कैसे पढ़ाई लिखाई कुल सरकारी हो जात बा, कुल प्राइवेट हो जात, सरकारी कहाँ रह गए बाटे महत्व।
हम्म
कुल महंगाई इतना तेज बा, और फिर कहाँ से लड़का बच्चा पढ़िए खइहें, कैसे जियाई, कैसे का होए। महंगाई तेज करत चलत हन। गैस सिलेंडर दिहन फ्री और कह दिहन एकदम प्राइवेट लाइन कुल जो के फ्री कनेक्शन होत रहत, कुल प्राइवेट में किहन बिल जमा करा रहे या न रहे।
हम्म
इतनी महंगाई में कैसे मने घर परिवार कुल चलावे चलावत बा।
कितना पढ़े हैं आप?
एको तक ना पढ़े है हम।
आप नहीं पढ़े?
नहीं।
अच्छा, बच्चा बच्चा लोग अभी स्कूल क्या प्राइवेट जा रहे हैं या सरकारी प्राइवेट जा रहे हैं?
अब प्राइवेट जाते हैं, सरकारी कुल बंदे होई बाटे।
कि अच्छा नहीं चलता सरकारी।
हाँ।
बताइए, चुनाव आ रहा है, क्या सोच रहे हो?
क्या सोचे हम, का सोची के का देई, हम तो मायावती के देब, चाहे जीते चाहे हारे।
रहेंगे आप बहन जी के साथ?
बहन जी के लगे रहब।
ठीक।
बहन जी वैसो बदनाम हैं वैसो बदनाम रही हैं।
मतलब कुछ भी हो बहन जी के साथ ही रहें।
बहन जी के देब हाँ।
देखते हैं। हाँ बाबूजी नमस्कार जी।
हाँ, नमस्कार साहब।
बाबूजी क्या नाम है?
हमारा नाम रमेश्वर है।
रमेश्वर जी।
हाँ हाँ।
जी रमेश्वर जी, चुनाव आ रहा है, कहाँ वोट करेंगे?
भैया हमार तो खुला बा।
हाँ।
जानते हैं ना, मायावती हथिया छोड़ब ना।
अच्छा, बहन जी कभी नहीं छोड़ेंगे।
हाँ।
हम्म,
हमार तो खुला वोट बा।
खुला वोट है।
हाँ, और दूसरे के देव तो मन बन करे और हमसे घिरा रहे, हरदम घिरड़ा मानत है।
हम्म। हम्म।
तो हम घिरड़ा ना चाहिए। हम हो मनुष्य ही मनुष्य के आहन मनुष्य हम है, जहाँ सोया हन वहीं से हम है।
क्या कहाँ का आपके <coughs> आप हमेशा से ही बहन जी को डालते आए हैं?
हमेशा।
हमेशा।
हाँ।
इस बार जीतेंगे इस सीट से?
अब जीते चाहे जिन जीते, लेकिन वोटवा नहीं देव।
वोट कहीं नहीं जाएगा। ठीक है। हम अभी कुटीवा गांव में हैं। मुख्य रूप से यहाँ दलित समाज के लोगों से बात हुई, बुज़ुर्ग भी थे, नौजवान भी थे, महिलाएं भी थी, सबसे बात हुई। लगभग एक तरफा ही रुझान यहाँ पर बहन जी या हाथी के लिए है। चुनाव के नतीजे क्या होंगे ये तो पता नहीं, लेकिन यहाँ मुझे लग रहा है ये वाली सीट जो है अंबेडकर नगर सीट, रोमांचक यहाँ पर एक चुनाव होने वाला है। इस पर सब लोग अपनी नज़र ज़रूर गाड़ के रखें। जुड़े रहे CCA के साथ। धन्यवाद।